दोस्तों, आपका अपने ही YouTube channel Trade for Profit में बहुत बहुत स्वागत है। चैनल जो कि टोटली डेडिकेटेड है फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ट्रेडिंग सिखाने और समझाने के लिए। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो WazirX exchange पर हैं और यहाँ से हम बात करेंगे यहाँ पर तीन क्रिप्टो टोकन के बारे में आईएनआर के पेयर में, जो शॉर्ट टर्म में अच्छा खासा प्रॉफिट आपको दे सकते हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से देखना और यहाँ पर जो भी मैं टेक्निकल रिसर्च आप तक पहुँचाऊँगा वो मेरी निजी रिसर्च है और मैं यहाँ पर किसी को भी बाई या सेल करने की सलाह बिल्कुल नहीं दे रहा हूँ। आपके लिए कंटेंट एजुकेशनल पर्पज़ से, अदरवाइज़ उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। तो वीडियो पर बने रहेंगे और ध्यान से देखेंगे वीडियो को, अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे, अपना एनालिसिस करेंगे, उसके बाद कुछ करने की कोशिश करेंगे। तो जो लोग नए हैं, पहली बार देख रहे हैं चैनल को, सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, ताकि नेक्स्ट टाइम हमारे द्वारा दी जा रही अपडेट्स आप तक पहुंचती रहे। तो चलो दोस्तों, समय को नहीं गवाते हैं, चलते हैं पहले क्रिप्टो टोकन की तरफ। जी हाँ दोस्तों, पहला क्रिप्टो टोकन हमारा है CHR और यहाँ पर इसका मौजूदा प्राइस चल रहा है लगभग तीस रुपये पचास पैसे के आसपास, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें कुछ पॉसिबिलिटीज़ बन रही हैं कि प्राइस ऊपर जा सकता है और आप देख रहे हो कि प्राइस ऊपर गया भी है। यहाँ पर दोस्तों ये जोन मैंने यहाँ पर क्रिएट की हुई है, जिसको आप देखोगे तो इस कैंडल ने इसको ब्रेक करने की कोशिश की है, फोर आवर्स की कैंडल ने, और विद वॉल्यूम यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है। तो यहाँ पर देखो अभी हमें ये कुछ ही टाइम में, मतलब शॉर्ट टाइम में थर्टी नाइन से फोर्टी रुपीज़ तक का टारगेट दे सकता है, ठीक है। उसके बाद भी अगर ये बुलिश होता है तो ये फिफ्टी एट रुपीज़ तक भी देखने को मिल सकता है, लेकिन शॉर्ट टर्म टारगेट होगा ये। तो आप देख रहे हो कि लगातार एक बड़ी गिरावट की थी इसने और इस तरह से अब प्राइस ऊपर के साइड चल रहा है। तो यहाँ पर देखो ये रेजिस्टेंस एरिया है, ये रेजिस्टेंस एरिया है, तो हमें यहाँ पर ध्यान रखना है। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नीचे अगर वॉल्यूम पे गौर करेंगे तो इसने देखो यहाँ पर इस रेंज का ब्रेकआउट हुआ है और यहाँ पर ठीक ठाक वॉल्यूम है, अच्छा खासा वॉल्यूम है। और अगर ये यहाँ पर सस्टेन करता है और वापस देखो इस लेवल को आकर रिटेस्ट करेगा जो लगभग तीस रुपये के आसपास है, तो ये अपने ब्रेकआउट लेवल पर है और ब्रेकआउट लगभग इसने ले भी लिया है, क्लोजिंग भी कर दी है कैंडल ने। दूसरी कैंडल फोर आवर्स की यहाँ पर फर्म हो रही है आपके सामने। तो यहाँ पर आपके सामने मैंने लेवल बता दिए कि पहला टारगेट आपको थर्टी नाइन से फोर्टी रुपीज़ तक दे सकता है। उसके बाद भी अगर ये फोर्टी को ब्रेक करता है, इतनी जल्दी ब्रेक नहीं करेगा, अगर करता है तो फिफ्टी एट और फिफ्टी फाइव तक के लेवल भी आपको दिखा सकता है ईजिली, ठीक है। तो अभी यहाँ पर देखो ये रेजिस्टेंस एरिया है, यहाँ पर हमें ध्यान रखना है। एक कैंडल ने यहाँ पर क्लोजिंग दी ज़रूर है, लेकिन कभी-कभी फेक आउट भी हो जाता है, तो हमें ध्यान रखना है इसका, ठीक है। हालांकि वॉल्यूम के साथ इसने यहाँ पर ब्रेकआउट किया है तो पॉसिबिलिटीज़ हैं कि फोर्टी रुपीज़ तक प्राइस देखने को हमें मिल सकता है। तो ऑलमोस्ट अच्छा खासा एक प्रॉफिट होगा तीस से पैंतीस परसेंट का। अब चलते हैं दूसरे क्रिप्टो टोकन की तरफ।
तो दोस्तों हम आ गए दूसरे क्रिप्टो टोकन की तरफ जिसका नाम है ज़ेड आर एक्स, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अच्छा खासा हाई लगाने के बाद प्राइस ने डाउन मूवमेंट दिखाया था और उसके बाद प्राइस एक पैटर्न में आ गया है जिसको बोलते हैं असेंडिंग ट्रायंगल। तो यहाँ पर लगातार जो भी हाइज क्रिएट कर रहा है इक्वल कर रहा है और नीचे से लो पिछले लो से ज़्यादा क्रिएट कर रहा है। इस जोन का ब्रेकआउट अगर होता है तो हमें 25% के आसपास का प्रॉफिट दे सकता है शॉर्ट टर्म में। यानी अगर 141 के ऊपर जाता है प्राइस, अभी देखो 141 के आस पर चल रहा है प्राइस, यहाँ पर मैं माफ़ी चाहूँगा थोड़ा सा, यहाँ से मैं बता देता हूँ कि अगर इस लेवल को देखो, इस जोन को जो मैंने बनाई है ये लगभग एक सौ सैंतालीस रुपये की जोन है, 147 को 147 को अगर ब्रेक करता है तो प्राइस मुझे लगता है ईजिली शॉर्ट टर्म में एक सौ तिरासी यानी 183 के आसपास जाता दिखाई पड़ सकता है। उसके बाद अगर ये 183 को भी ब्रेक करता है तो 200 प्लस भी आपको दिख-, दिखाई पड़ सकता है आने वाले टाइम में। लेकिन अभी हमें यहाँ पर फ़िलहाल एक चीज़ का ध्यान रखना है, क्योंकि इस तरह का ये जो एक डाउन ट्रेंड है तो डाउन ट्रेंड में भी करीब इस तरीके के पैटर्न बनते हैं, उसके बाद नीचे की तरफ ब्रेक डाउन कर जाते हैं। तो हमें इस, इस लेवल का ही ध्यान रखना है कि इस लेवल के ब्रेकआउट होने पर ही हमें ट्रेड लेना है, उससे पहले हमें यहाँ पर एंट्री नहीं करना है। और यहाँ पर किसी को भी बाई या सेल करने की सलाह नहीं है, ये मेरा खुद के अपना एनालिसिस है जो मैंने आप तक शेयर किया है। तो बाई सेल करना है आपको अपनी रिसर्च करने के बाद। तो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पर Z R X I N R का आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि लेवल जो मैंने दिए हैं 4 आवर्स के चार्ट पर। और यहाँ पर देखो काफ़ी लोग मुझसे बोलते हैं कि I N R में सर पेयर में बताया करिए, तो I N R में भाई जो डेटा होता है ना वो पूरा उतना, देखो यहाँ पर क्या है, अगर यहाँ पर देखोगे तो बिल्कुल फ्लैट है, यहाँ पर एकदम से एक कैंडल बन गई, फिर थोड़ा सा ये, फिर एक कैंडल, तो इस तरीके से यहाँ पर टेक्निकल एनालिसिस ठीक से होते नहीं है मेरे भाई। तो अगर यूएसडीटी के पेयर पर ही हम इसको एनालिसिस करेंगे तो ज़्यादा बेहतर एनालिसिस हो सकते हैं मेरे हिसाब से। और बाकी यूएसडीटी को मल्टीप्लाई कर लीजिए यूएसडीटी के मौजूदा प्राइस से, और उसके बाद आपको थोड़ा सा रिजल्ट लगभग आपके सामने मिल ही जाएगा कि क्या रेट हो सकता है आईएनआर में। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखा करिए, थोड़ा सा आदत डालिए, आदत डालिए यूएसडीटी के पेयर में एनालिसिस करने की और सीखने की और देखने की, ठीक है। तो यहाँ से अब हम चलते हैं तीसरे cryptocurrency की तरफ, तीसरे altcoins की तरफ। तो दोस्तों ये हमारी तीसरी cryptocurrency है CRV, ठीक है। काफ़ी टाइम से मैं CRV को बता रहा हूँ और CRV में उतने अच्छे रिटर्न अभी हमको देखने को नहीं मिले हैं जितने आने वाले वक्त में हमें मिल सकते हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पर देखोगे तो WazirX exchange पर चार सौ अस्सी रुपये का हाई बना चुका है, यहाँ तक आप देख सकते हो, ठीक है। अभी फ़िलहाल दो सौ बावन के आसपास चल रहा है। तो अभी हमें करना क्या है, देखो यहाँ से इसने एक डबल बॉटम क्रिएट किया है प्राइस में एक भारी भरकम गिरावट हुई थी और एक डबल बॉटम क्रिएट करने के बाद प्राइस ऊपर चला है और एक रेजिस्टेंस एरिया को फेस करके फिर नीचे आने की कोशिश कर रहा है। तो हमें इस बेसिकली इस जो दो सौ सत्तर रुपये का रेजिस्टेंस एरिया है इसका हमें वेट करना है टूटने का। अगर ये टूटता है तो शॉर्ट टर्म में आपको 325 रुपीज़ का टारगेट दे सकता है। उसके बाद दूसरा टारगेट हमें दे सकता है 414 रुपीज़ का। CRV में न, देखो एक नो डाउट एक काफ़ी ज़बरदस्त क्रिप्टो टोकन है। उतना राइज अभी इसके प्राइस में देखने को मिला नहीं है जितना बाकी cryptocurrency में मिला है। मैंने दो से तीन वीडियो इसके डाले हैं और CRV मेरी खुद की अपनी निजी होल्डिंग में भी है। और जिस वक्त ये ऊपर चलना स्टार्ट करेगा दोस्तों, ये तो INR का पेयर है। जब मैंने इसको USDT के पेयर में बाई किया हुआ है तो USDT के पेयर में है, यानी कि जब भी ये बढ़ेगा, मतलब कहने का मतलब ये है कि जब भी अपने ये ऊपर जाना स्टार्ट करेगा तो ये बहुत ही अच्छे रिजल्ट देगा। जैसे अभी देखो मैंने मेटिक को आपको बताया था, ठीक है, डेंट को मैंने बताया था, डेंट को बताया, थोड़ा वो थोड़ा सा नीचे आ गया तो लोग डर गए, बेच डाला उन्होंने। ऐसा नहीं होता है मेरे भाई, जब होल्डिंग करी जाती है तो फिर होल्डिंग में थोड़ा सा पार्ट्स में बाइंग की जाती है कि अगर वहाँ से, अगर जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर ख़रीदा है और वहाँ से नीचे आ गया प्राइस थोड़ा सा, तो हम थोड़ा सा और ले लेंगे क्योंकि हमारे पास फंड मौजूद है, हमने पार्ट्स में बाइंग की है। तो आपने देखा डेंट ने भी बहुत ज़बरदस्त रिटर्न, अच्छे खासे रिटर्न दिए। मेटिक ने तो बिल्कुल शानदार रिटर्न दिए। मैं बार बार बोल रहा था, दो तीन तीन वीडियो मैंने डाले थे मेटिक के कि मेटिक ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर बस वही होता यही है कि आप लोगों के अंदर थोड़ा सा सहनशीलता कम है। आप बस इधर क्रिप्टो टोकन बाई करते हो, सोचते हो कि बस फ़ौरन ये ऊपर बढ़ने लगे, तो ऐसा होता नहीं है। आपको होल्डिंग पावर कुछ तो दिखाना ही होगा। तो CRV नो डाउट एक अच्छा क्रिप्टो टोकन है और लॉन्ग टर्म के लिए भी आप CRV को होल्ड कर सकते हो मेरे हिसाब से। यहाँ तो ये शॉर्ट टर्म की अपडेट है, तो ये शॉर्ट टर्म में अगर ये एरिया ब्रेक करता है, ये जो आप देख रहे हो ये रेजिस्टेंस एरिया है, काफ़ी मजबूत रेजिस्टेंस एरिया, थोड़ा सा प्राइस यहाँ से नीचे आने के बाद फिर इसको तोड़ने की कोशिश करेगा और तोड़ता है तो 325 यानी 325 का लेवल आपको ईजिली दिखाएगा, ईजिली, ठीक है। उसके बाद 414 रुपीज़ का भी लेवल यहाँ पर आपको ईजिली दिखा सकता है WazirX exchange के चार्ट पर। अब यहाँ पर बात आती है कि काफ़ी लोग यहाँ पर लगातार मुझको मैसेज कर रहे हैं कि सर वज़ीरएक्स में डिपॉजिट किया तो हुआ नहीं, वज़ीरएक्स में ऐसा हो गया, वज़ीरएक्स में ऐसा। तो इस तरीके की परेशानियों से आपको दो चार होना होगा क्योंकि ये एक इंडियन क्रिप्टो एक्सचेंज है। इंडियन क्रिप्टो एक्सचेंज में इस तरीके की करामात आपको लगातार दिखाई जाती हैं, ठीक है, लगातार दिखाया जाता है और ऐसा वैसा होता कुछ नहीं है। देखिए आप बाइनेंस पर ट्रेडिंग करते हो या होबी ग्लोबल पर ट्रेडिंग करते हो तो वहाँ इस तरीके की कोई भी दिक्कत नहीं है। आप अगर डिपॉजिट करते हो cryptocurrency से तो तुरंत डिपॉजिट होता है उसका। कभी कभार अगर कुछ टेक्निकल रीज़न है तो उसकी वजह से कुछ लेट हो गया तो ठीक है, अदरवाइज़ वहाँ पर टाइम टू टाइम ब्लॉकचेन से ट्रांजैक्शन होते हैं। यहाँ पर अपने बैंक से INR को डिपॉजिट कर रहे हो तो नहीं हो रहा है, तो भाई ये चीज़ें समझ से बाहर हैं। और देखिए हो सब जाता है क्योंकि आपके अकाउंट से पैसा डिडक्ट हो जाता है।
इनके अकाउंट में पहुंच जाता है, लेकिन ये शो नहीं करते हैं उसको, ये शो नहीं करते हैं, ये शो करते हैं काफ़ी देर बाद, ठीक है। तो क्या करते हैं उस वक्त पैसे का, क्या नहीं करते हैं मुझे नहीं मालूम, लेकिन इस तरीके की चीज़ें देखो, सबसे बड़ा रेट में डिफरेंस होता है। आपको वही चीज़ इंटरनेशनल एक्सचेंज पे किसी रेट की मिल जाएगी, यहाँ पर बहुत महंगी मिलेगी। यहाँ पर डिपॉजिट में लगातार दिक्कतें हो रही हैं, उसके बाद इस तरीके की और भी प्रॉब्लम होती हैं, सपोर्ट सेंटर ठीक से बात नहीं करता है, कोई ठीक से जवाब नहीं देता है, पब्लिक परेशान है, बेसिकली न्यू बिगनर्स हैं जो परेशान हैं, ठीक है। तो सिंपल सा है, आपको अपना समझना है कि ज़रूरी नहीं है कि वज़ीरएक्स पर ही ट्रेडिंग करिए। वज़ीरएक्स पर अगर अकाउंट बनाया है तो बाकी मैंने आपको हॉबी ग्लोबल एक्सचेंज का दो तीन बार रिव्यू किया है, वहाँ पर अकाउंट बना सकते हैं, वीडियो के नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अदरवाइज़ बाइनेंस का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर उसको क्लिक करके वहाँ पर भी अकाउंट बना सकते हैं। दोनों ही एक्सचेंज काफ़ी बड़े हैं, काफ़ी बढ़िया एक्सचेंज हैं। तो चलो दोस्तों, मुझको इजाज़त दो, नेक्स्ट अपडेट में मिलता हूँ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।